या आप भी मेरी तरह पानी पूरी खाने के शौकिन है? तो आज के इस special वीडियो में मैं आपको पानी पूरी का पानी बनाने का ऐसा तरीका बताऊंगी जिससे आप सर्फ 2 मिनिट में ही तयार कर लेंगे चट पटा स्वादिष्ट पानी पूरी का पानी आज के इस वीडियो में मैं आपको पानी पूरी मसाला के क्यूप्स बनाने के बहुत अच्छी प्रिक बताऊंगी हमें सिर्फ साधा पानी लेना एक बाउल में और फिरें क्यूप्स को डालेंगे और तयार हो जाएगा चट पटा खटा स्वादिष्ट पानी पूरी वाला पानी सिर्फ एक बाउल इन क्यूप्स को बना कर रख लीजिए और छे मिनों तक बिना जंजट के तयार कर पाएंगे आप ये चट पटा पानी और साथ ही आज आपको मैं बताने जा रही हूँ पानी पूरी के इमली वाले मीठे पानी को बनाने का भी इंस्टेंट तरीका तो चलिए बिना देर के देख लेते हैं सबसे पहले तो इन क्यूप्स को बनाने का तरीका इसके लिए यहां में ले रही हूँ 250 ग्राम ताजा पूधीना की पत्या इन पूधीना की पत्यों को अब मैंने धोकर साफ कर लिया है और अभी ने पीसने के लिए मिक्सर जार में डालेंगे सच कहूना तो इक फ्रेश पोदिना की पत्यों से बनावा पानी पूरी का पानी सबसे स्वादिश्ट लगता है साथ ही हम इसमें डालेंगे थोड़ी सी दूली हुई हराधनिया की पत्या 10 से 15 हरी मिर्च के पीसेस, 2 मीडियम साइस की कच्ची केली के पीसेस 2 टीस्पून साधा नमक, 1 टीस्पून काला नमक, 1 टीस्पून पिसाजीरा, 2 टीस्पून चाट मसाला या पानी पूरी मसाला फाइनल इसमें हमें एट करेंगे आधा गिलास पानी, अब इसे पीसेंगे इसका जो पेस्ट हमें बनाना न वो एकदम महीन बनाना है इसलिए इसे अच्छी तरह से पीसना जरूरी है ये पेस्ट पीस चुका है तो चलिए इसे एक बाउल में निकाल लेते हैं देखिए इसका फॉर्म एक्जिक्टली हमें ऐसा रखना होगा अब इस पेस्ट के दिने का स्वादिष्ट पानी का मजा आप आएगा अब इन क्यूप्स को हम सेट होने के लिए फ्रीजर में रख देंगे यह देखिए यह हमारे पानी पूरी मसाला के क्यूप्स तैयार हो चुके अब जब भी हमें बनाना होगा पानी पूरी का पानी एक बाउन में ले ले लेते हम मीठा वाला पानी बनाने का भी तरीका मीठा पानी बनाने के लिए पहले तो हम तयार करेंगे खटी मीठी इमली वाली चट इसके लिए सबसे पहले तो 200 ग्राम इमली को हलका सगुन बुना पानी डालकर भीगोने के लिए रखेंगे इससे सिर्फ एक घंटे ही हमे में भीगोना होगा यह देखिए एक खेंटे में पूरी इंबली भीग चुकी है और अब इसका पल्प बनाना इंदम आसान होगा अब इससे हाथ से इस तरह से मैश कर लेंगे और अब इस पूरे पल्प को चलनी पर डाल कर चानेंगे जिससे के इसमें जो भी वेस्ट होगा ना वो अलग हो जाएगा इससे चानते समय चमस से मैश करते वे इस तरह से चानना है ताकि इमली का पूरा पल्प अच्छी तरह से निकल सके देखिए यह पूरा पल्प हमने च चानकर तयार कर लिया है अब हाई फ्लेम पर एक हेवी पेंदे वाली स्टील की कडाई या बरतन रखेंगे इसमें यह पूरा पल्प डालेंगे तीन से चार मिनिट में इसमें बॉइल आना शुरू हो चुका है अब इसे हाई फ्लेम पर ही थोड़ी दिर के लिए बॉइल ह इससे चट्नी की थिकनेस बहुत अच्छी हो जाती है और स्वाद भी बहुत बढ़ जाता है अब डालेंगे वन फोट टीसपून काली मिर्ची पाउडर हाफ टीसपून सिका जीरा पाउडर हाफ टीसपून लाल मिर्च पाउडर एक चमस साधा नमप अब इन सभी मसालों क 3-4 मिनीट उबालने पर ही इसका फॉर्म बहुत अच्छा हो चुका है यह काफी गाड़ी पढ़ चुकी है इससे जादा इससे हमें गाड़ा नहीं करना है क्योंकि जब यह चट्नी ठंडी होगी ना तब भी यह और गाड़ी पढ़ जाएगी अब तुरंत ही हम गयास का फ इस तरह के चोड़े मुवाली दो बॉटल में भरेंगे इस तरह की बॉटल में भरने से चट्नी को निकालते समय हमें आसानी रहेगी अब इन बॉटल को बन करके फ्रीजर के डोर वाली साइड में रख देंगे देखे फ्रेंज कुछ दिनों तक फ्रीजर में रखने के बाद भी इस चट्नी का फॉर्म एगदम सॉफ्ट ही है अब जितनी चट्नी हमें यूज करने हैं उतनी ही निकाल लेंगे ये चट्नी सभी तरह की चाट में बहुत यूज आती है एक बार में ही से एक साथ बना कर चट्नी और शे मेंनों तक यूज करें अब इसी चट्नी से हम पानी पूरी का पानी कैसे बनाएंगे वो देख लेते हैं इस चट्नी में से 4-5 टीस्पून जितनी चट्नी ले लेंगे इससे डालेंगे बड़े मिक्सिन बाउल में और साथ इसमें आड़ करेंगे 2 टीस्प पूरी का पानी तो देखाना फ्रेंग्स कितना इजी तरीका है नहीं एक बार ये ट्रिक का आप भी अपनाएं और जब भी चट्पटी पानी पूरी का मजा लेना है ले लीजिए और अगर आपको आज का ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कीजिए और जादा से जाद कीजिए थैंक्यू फू वॉचिंग मिलते हैं फिर जल्दी ही एक नए वीडियो के साथ तिल देन टेक क्यार बाबाई